फ्रेंड्स, CBDT ने अभी एक Ordinance पास किया है। उस Ordinance में उन्होंने काफ़ी ड्यू डेट्स आपकी आईटीआर से रिलेटेड, फाइनेंशियल ईयर अट्ठारह उन्नीस, फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस, TDS RETURN से रिलेटेड, TDS सर्टिफिकेट से रिलेटेड काफ़ी ड्यू डेट्स उन्होंने फिर से बढ़ाई है। आइए देखते हैं क्या-क्या इन्होंने वो ड्यू डेट्स बढ़ाई हैं। पहली बात करते हैं कि जो आपका असेसमेंट ईयर स्टार्ट होता था एक अप्रैल 2019 से, मतलब फाइनेंशियल ईयर अट्ठारह उन्नीस, इसकी रिटर्न जो पहले इन्होंने बढ़ा के कर दी थी तीस जून, उसको बढ़ा के कर दिया इन्होंने इकतीस जुलाई 2020। तो अब आप फाइनेंशियल ईयर अट्ठारह उन्नीस, असेसमेंट ईयर उन्नीस बीस की आईटीआर आपकी इकतीस जुलाई 2020 तक भर सकते हैं। दूसरा, आप उसको रिवाइज भी इकतीस जुलाई 2020 तक कर सकते हैं। अगर पहले आपने वो टाइमली फाइल करी थी, आपकी बिलेटेड नहीं थी वो रिटर्न, और आप उसको अब रिवाइज करना चाहते हो तो जनरली उसकी डेट रहती है इकतीस मार्च 2020, जो पहले उन्होंने बढ़ा के करी थी तीस जून, अब ये डेट इन्होंने बढ़ा के कर दी है इकतीस जुलाई। तो हमें और एक महीने का एक्स्ट्रा समय मिल गया। ये इशू इसलिए भी आ रहा था कि अभी काफ़ी लोगों के पैन और आधार लिंक में इशू आ रहे थे, इस वजह से अप्रैल अट्ठारह से जो फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो रहा था उसकी रिटर्न भरने में काफ़ी दिक्कतें आ रही थी। तो अब शायद इससे उन टैक्स पेयर्स को काफ़ी रिलीफ मिलेगी जो फाइनेंशियल ईयर अट्ठारह उन्नीस की रिटर्न नहीं भर पा रहे थे। तो आप अब वो रिटर्न इकतीस जुलाई 2020 तक फाइल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बात करते हैं फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस की। फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस की आईटीआर जनरली जो डेट थी वो थी इकतीस जुलाई 2020, वो आप अब भर सकते हैं तीस नवंबर 2020 तक। अब आप फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस मतलब कि असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस की आईटीआर आप आपकी फाइल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, फिर बात करते हैं TDS RETURN की। ये वाला पॉइंट मैं छोड़ रहा हूँ, ये वाला भी अब सबके काम का नहीं है। हम आते हैं सीधे थर्ड पॉइंट पे। टीडीएस की जो रिटर्न थी और आपकी टीसीएस की रिटर्न थी, जिसकी डेट पहले बढ़ा के करी थी इन्होंने तीस जून। जनरली जो क्वार्टर आपका जैन फेब और मार्च 2020 वाला जो क्वार्टर है उसकी डेट ड्यू डेट उन्होंने पहले बढ़ा के करी थी तीस जून, अब उस डेट को बढ़ा के कर दिया है इन्होंने इकतीस जुलाई दोस्तों। तो इकतीस जुलाई तक अब आप आपके TDS टीसीएस की रिटर्न भर सकते हैं। साथ में आपको अगर कोई सर्टिफिकेट इशू करना था TDS TCS related, TDS deduction से रिलेटेड सर्टिफिकेट, वो भी पंद्रह अगस्त तक आप इशू कर सकते हो। फिर बात करते हैं दोस्तों 54 से लेके 54 जीबी तक जो आपको मकान के कंस्ट्रक्शन का था, मकान परचेज का था, अगर उससे रिलेटेड आपकी जो ड्यू डेट्स पहले एक्सपायर हो रही थी इकतीस मार्च, उस ड्यू डेट्स को बढ़ा के इन्होंने तीस जून किया था। अब इन्होंने बढ़ा के उस ड्यू डेट को तीस सितंबर तक कर दिया है कि आप तीस सितंबर तक वो सारी compliances कर सकते हो। अगर आपको 54, 54 जीबी में रोल ओवर बेनिफिट लेना था, एग्जेम्पशन आपको लेनी थी इन्वेस्टमेंट की, तो अब उस इन्वेस्टमेंट करने की लिमिट को इन्होंने टाइम पीरियड को फिर से बढ़ा के तीस सितंबर 2020 तक कर दिया है। फिर बात करते हैं चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शन, जिसमें आपके A T C, A T D, A T G, आपके हेल्थ इंश्योरेंस, एल आई सी वगैरह के डिडक्शन की बात कर रहे थे हम। तो फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस के लिए जनरली जो डेट रहती है कि इकतीस मार्च 2020 तक पेमेंट हो जाना चाहिए, उसकी डेट को पहले बढ़ा के इन्होंने किया था तीस जून 2020 तक। अब इन्होंने बोल दिया कि आप इकतीस जुलाई तक भी अगर पेमेंट कर दोगे उन इन्वेस्टमेंट्स का, चाहे वो आपका होम लोन का पेमेंट हो, आपका एलआईसी का पेमेंट हो, पीपीएफ का पेमेंट हो, आपका पीएफ का पीएफ का पेमेंट हो, आप म्यूचुअल फंड जो कि टैक्स सेवर म्यूचुअल फंड्स है, ईएलएसएस है आपके, या फिर आप किसी बॉन्ड बॉन्ड में जिसका 80C में डिडक्शन मिलता है, या 80D में आप प्रीमियम पे कर रहे हो, 80G में आप डोनेशन कर रहे हो, वो अगर आप इकतीस जुलाई तक भी कर देते हो और आप ऑप्शन लेते हो कि मुझे इसका डिडक्शन फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस में मिले, तो आपके लिए ये ऑप्शन अवेलेबल है, आप इकतीस जुलाई तक भी इन्वेस्टमेंट अब कर सकते हो। फिर बात करते हैं ऑडिट रिपोर्ट की। ऑडिट रिपोर्ट की डेट इन्होंने बढ़ा के कर दी है फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस के लिए कि ऑडिट आप इकतीस अक्टूबर 2020 तक आपकी ऑडिट कंप्लीशन करा सकते हो। तो इस प्रकार इन्होंने ये काफ़ी डेट्स बढ़ाई है। उसके साथ साथ स्मॉल टैक्स पेयर को लिए एक बेनिफिट दिया है कि जिनका self assessment tax एक, एक लाख को एक्सीड नहीं कर रहा है उनको 234A में किसी भी तरीके का ब्याज नहीं लिया जाएगा। अगर वो 30 नवंबर तक अपनी रिटर्न भर देते हैं तो 234A का उनसे ब्याज नहीं लिया जाएगा। लेकिन जिनका self assessment tax एक लाख से ऊपर बन रहा है उनके लिए ड्यू डेट्स इकतीस जुलाई रहने वाली है। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको लग रहा है कि आपका self assessment tax एक लाख से ज़्यादा हो सकता है तो आप इकतीस जुलाई, इकतीस जुलाई तक self assessment tax का पेमेंट कर दें, ताकि आप पे किसी तरह की कोई ब्याज की लाइबिलिटी नहीं आए। डियर फ्रेंड्स, अब बात करते हैं जो विवाद से विश्वास स्कीम थी उसकी। तो उसमें जो भी आपको पेमेंट करना था विदाउट किसी एडिशनल पेमेंट के, उसकी डेट बढ़ा के 30 दिसंबर कर दी है। और उससे रिलेटेड जो भी डेट्स थी असेसिंग ऑफिसर की साइड से ऑर्डर वगैरह कंप्लाइंस करने की जो डेट थी वो इकतीस दिसंबर कर दी है, और असेसी की तरफ से जो भी कंप्लाइंस करने की डेट थी, ऑप्ट करने की, पेमेंट करने की, वो डेट बढ़ा के इन्होंने 30 दिसंबर कर दी है। तो ये मेजर अमेंडमेंट्स, ये मेजर अपडेट्स आज CBDT की तरफ से आई है, जिसमें सबसे मेजर है वो है एक तो आपके 80G के डिडक्शन की, आप 80G का डिडक्शन इकतीस जुलाई तक कर सकते हो, जो कि एक जनरल सब पब-, सारी पब्लिक के को फ़ायदेमंद हो सकती है। उसके अलावा है अट्ठारह उन्नीस फाइनेंशियल ईयर की ड्यू डेट की डेट, ITR की डेट, जो कि आप इकतीस जुलाई 2020 तक आप भर सकते हो अगर किसी की रह गई थी। दूसरा TDS की, TDS की रिटर्न, TCS की रिटर्न आप इकतीस जुलाई तक फिल कर सकते हो। उससे रिलेटेड सर्टिफिकेट्स जो है वो आप 15 अगस्त तक इशू कर सकते हो। कैपिटल गेन से रिलेटेड आपको जो एग्जेम्पशन का फ़ायदा लेना था 54 से लेकर 54 जीबी तक, उसकी डेट बढ़ा के उन्होंने 30 सितंबर कर दी है। तो ये मेजर अमेंडमेंट्स आए हैं, मेजर अपडेट्स आए हैं। आई बिलीव ये सबके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। हो सकता है ये वीडियो थोड़ा फास्ट बनाओ, थोड़ा जल्दी में बनाओ, क्योंकि मैं आप सबको रियल टाइम अपडेट देना चाहता था, रियल टाइम आपके लिए एक वीडियो लाना चाहता था, इसलिए मुझे ये छोटा सा एक वीडियो आप सबके लिए बनाना पड़ा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और ऐसे ही हम आपके लिए जैसे ही कोई अपडेट आएगी रियल टाइम लाइव वीडियो आपके लिए लाने की कोशिश करेंगे। अब मैं साइन ऑफ करता हूँ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।